हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ramratan study पर। तो स्टैटिक जीके में हम पढ़ने वाले हैं आज vishv ki pramukh janjatiya। इस टॉपिक से हर एग्ज़ाम में कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है, तो हम इसको ट्रिक के माध्यम से याद करेंगे। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं, याद करते हैं। पहला दिया गया है आइनू, और जो आइनू जनजाति है वो है जापान देश की। तो देखिए हम इसको याद कैसे करें। आइनू में हमें क्या दिख रहा है? आई, कोई भी लड़की आई, ठीक है। और जापान में क्या? पान। तो कोई भी लड़की आई पान खा करके आई, पान से क्या हो जाएगा? जापान। तो जो आइनू जो जनजाति है वो है जापान देश की। इसके बाद अगला है, अगला है क्या? बुशमैन। और बुशमैन जो जनजाति है वो है कालाहारी मरुस्थल की। देखिए हम इसको याद कैसे करें। बुशमैन, इधर क्या दिख रहा है अपन को? बुश, और बुश को समझेंगे क्या? बुरुश, टूथपेस्ट करने वाला जो बुरुश है, बुरुश, वो लिए था कौन? मैन। बुरुश मैन लिए था। बुरुश मैन से क्या हो जाएगा? बुश मैन। या और कालाहारी में हमें क्या दिख रहा है इधर? काला। तो जो बुरुश मैन लिए हुए था वो कैसा था? वो था काले रंग का था। काले से हो जाएगा क्या? कालाहारी मरुस्थल। तो बुशमैन जो जनजाति है वो है कालाहारी मरुस्थल की, ठीक है। अब इसके बाद देखिए इसके आगे, इसके आगे है थर्ड नंबर पर पिग्मीज, और जो पिग्मीज है वो है कांगो देश की, ठीक है। तो पिग्मीज, पिग्मीज क्या होता है? पिग यानी कि होता है सुअर, ठीक है, पिग। और कांगो को इधर समझेंगे कहाँ गओ, कहाँ गओ। तो हमने किसी एक छोटे से बच्चे से पूछा कि जो पिग था, पिग कहाँ गओ, कांगो से हो जाएगा कांगो। तो पिग्मीज जो जनजाति है वो है कांगो देश की। इसके आगे चलते हैं हम नेक्स्ट की ओर। नेक्स्ट है बोरो जनजाति, और जो बोरो जनजाति है वो है ब्राज़ील देश की, ठीक है। तो इधर देखिए हम याद कैसे करें, बोरो को इधर समझेंगे, बोरो में क्या दिख रहा है? बोर, बोर यानी कि बहुत ऊब जाते हैं, बोर हो जाते हैं, ठीक है। तो बोर, ठीक है। और ब्राज़ील को इधर समझेंगे, ब्राज़ील और बाजी, बाजी बोलते हैं अपनी दीदी को। तो बोर हमारी बाजी हो रही थी, बोर कौन हो रही थी? हमारी बाजी। तो बोर से हो जाए बोरो और बाजी से ब्राज़ील। तो जो बोरो जनजाति है वो है ब्राज़ील देश की। देखिए उसके बाद है नेक्स्ट हैदा, और जो हैदा जो जनजाति है वो है अमेरिका देश की, ठीक है। तो देखिए इसको हैदा से अपन लोग सिमिलर शब्द बनाएंगे। जैसे हैदा का सिमिलर शब्द क्या होगा? मैदा, हैदा और मैदा।
और अमेरिका में क्या दिख रहा? अमेरिका में मेरी, मेरी, ठीक है। तो जो मैदा थी, मैदा मेरी थी, मेरी है। जैसे अगर शॉप दुकान पर पर लेने गए, ठीक है, बहुत सारी भीड़ थी वहाँ पर, तो बहुत सारे लोगों ने पूछा ये किसकी मैदा है, तो कहा कि मैदा मेरी है, ठीक है। मेरी से क्या हो जाएगा? अमेरिका, और मैदा से हो जाएगा इधर हैदा। इसके बाद है अगला सेमांग, और सेमांग जो जनजाति है वो है मलेशिया देश की। तो देखिए सेमांग, किसी ने भी पूछा किस मतलब दो बच्चे थे, उन्होंने कोई भी चीज़ मांग रहे थे, ठीक है। तो से मांग में क्या दिख रहा? मांग रहे थे। तो फिर हमने कहा, देखिए मलेशिया में हमें क्या दिख रहा है इधर? सिया, मलेशिया में सिया। तो हमने कहा कुछ भी चीज़ तुम मांग रहे हो, मांग तो सिया से मांग, सिया से क्या हो जाएगा? मलेशिया। तो सेमांग जो जनजाति है वो है मलेशिया देश की। इसके बाद है अगला, अगला है तारी, और तारी जो जनजाति है वो है साइबेरिया देश की, ठीक है। देखिए तारी, तारी को इधर बनाएंगे ताली, ताली, तारी को क्या बनाएंगे इधर? ताली। और साइबेरिया में क्या दिख रहा है? साईं, साईं भगवान। तो ताली साईं भगवान के मंदिर में जाके बजा रहे थे, ताली साईं भगवान के मंदिर में बजाई, ठीक है। तो साई से क्या हो जाएगा? साइबेरिया। तो तारी जो जनजाति है वो है साइबेरिया देश की। इसके बाद है अगला वेददास, और वेददास जो जनजाति है वो है श्रीलंका देश की। तो वेददास में हमें क्या दिख रहा? वेद, वेद तो जानते ही हैं सब वेद, ठीक है। और श्रीलंका में लंका, और लंका का कौन था? रावण। तो वेद, तो वेदों को पढ़ता पढ़ते थे कौन? लंका में रहने वाले लोग, ठीक। वेद को पढ़ते हैं लंकावासी। तो लंका में कौन रहता था? रावण रहता था, ठीक, लंकावासी। तो वेद से वेद लंका के लोग पढ़ते थे। तो वेददास जो जनजाति है वो है श्रीलंका देश की। इसके बाद है पपुआंस। इसके बाद क्या है? पपुआंस। और पपुआंस जो जनजाति है वो है न्यू गिनी की, ठीक है। तो पपुआंस, पप्पू को इधर समझेंगे क्या? पप्पू, पप्पू, पप्पू को समझा इधर पप्पू। और न्यू गिनी में मैं क्या देख रहा? न्यू, न्यू। तो पप्पू नाम का एक लड़का था, वो भी न्यू न्यू आया था। न्यू न्यू से क्या है? न्यू गिनी। तो पपुआन जो जनजाति है वो है न्यू गिनी देश की। इसके बाद है अगला, अगला क्या है? याकू। और याकू जो जनजाति है वो है टुंड्रा प्रांत की। तो देखिए याकू से सिमिलर शब्द बनाएंगे हम कोई, याकू, और जैसे याकू हो गया और क्या हो गया? डाकू, याकू और डाकू।
और टुंड्रा में हमें कहते हैं, टुंड्रा में डरा, डरा। तो जो डाकू था वो कैसे डरा हुआ था, डरा से क्या होगा, टुंड्रा प्रांत। तो याकू जो जनजाति है वो है टुंड्रा प्रांत की। इसके बाद है अगला, इसके बाद है यू का अधिकार, और जो जनजाति है वो है साइबेरिया देश की, ठीक है। तो यू का अधिकार, इधर यू का अधिकार में क्या दिख रहा अपन को, यू, यू यानी कि तुम, और अधिकार यानी कि तुम्हारा अधिकार, ठीक है। और साइबेरिया में साईं भगवान, तो तुम्हारा जो अधिकार है वो साईं भगवान दिलाएंगे। तुम्हारा अधिकार यानी यू अधिकार कौन दिलाएंगे, साईं भगवान दिलाएंगे। तो साईं से हो जाएगा साइबेरिया। तो यू का अधिकार जो जनजाति है वो है साइबेरिया देश की। इसके बाद है नेक्स्ट क्या, खिरगीज। और खिरगीज जो जनजाति है वो है मध्य एशिया की। तो खिरगीज, खिरगीज में हमें क्या है दिख रहा है इधर, खिर, और खिर को इधर समझेंगे खीर, खीर। और देखिए मध्य एशिया में क्या दिख रहा है इधर, मध्य, मध्य यानी कि होता है बीच में, ठीक है। तो खीर मध्य में बैठ कर के खाई, मध्य से क्या है, मध्य एशिया। तो खिरगीज जो जनजाति है वो है मध्य एशिया देश की, मध्य एशिया की। अगला है, अगला है नीग्रो, और नीग्रो जो जनजाति है वो है मध्य अफ्रीका की, ठीक है। नीग्रो, और नीग्रो में हमें क्या दिख रहा है, ग्रो, ग्रो, और ग्रो को समझेंगे गिरो, ग्रो और गिरो, ठीक है। मध्य और अफ्रीका में, अफ्रीका में क्या दिख रहा, फ्री का, फ्री का को तो समझेंगे फी का, फी का। तो कोई भी इंसान, देखो गिरो, नीग्रो में क्या दिख रहा था, गिरो, यानी कोई भी इंसान गिरो मध्य में, यानी मध्य में गिरो तो कैसा लगा, फीका लगा, फीका से क्या हो जाएगा, अफ्रीका। तो नीग्रो जो जनजाति है वो है मध्य अफ्रीका की। इसके बाद है क्या, अगला है मसाई, और मसाई जो जनजाति है वो है पूर्वी अफ्रीका की, ठीक। तो देखिए मसाई में हमें क्या दिख रहा है इधर, साई, मसाई में साई, और पूर्वी अफ्रीका में है पूर्वी, और पूर्वी को तो समझेंगे पूर्वी नाम की एक लड़की, ठीक है। तो साईं भगवान की पूजा पूर्वी नाम की लड़की कर रही थी, ठीक है। तो पूर्वी से हो जाएगा पूर्वी अफ्रीका। तो मसाई जो जनजाति है वो है पूर्वी अफ्रीका की। इसके बाद है अगला, अगला है माओरी, और माओरी जो जनजाति है वो है न्यूजीलैंड की। देखिए हम इसको याद कैसे करें अब, माओरी, माओरी में हमें क्या दिख रहा है इधर, माँ, माँ यानी कि हमारी की मम्मी, ठीक है, माँ। और न्यूजीलैंड में न्यू, न्यू यानी कि क्या होता है? नया, और जीन्स, जीन्स का पैंट, ठीक, न्यू जीन्स। न्यूजीलैंड को समझेंगे न्यू जीन्स। तो हमारी जो माँ है, माँ वो न्यू जीन्स लेकर के आई थी, न्यू जीन्स से हो जाएगा न्यूजीलैंड। तो माओरी जो जनजाति है वो है न्यूजीलैंड देश की। इसके बाद चलते हैं अगले, अगला है एस्किमो, और एस्किमो जो जनजाति है वो है ग्रीनलैंड और कनाडा की, ठीक। तो एस्कॉम, एस्किमो, एस्किमो को इधर समझेंगे एस किमो, एस यानी कि ऐसे और कैसे, एस किमो को इधर समझेंगे ऐसे कैसे, ठीक है, एस किमो को ऐसे कैसे। ग्रीन यानी कि ग्रीन लैंड को समझे, ग्रीन यानी कि हरे कलर का, और लैंड यानी कि ज़मीन, यानी ग्रीन लैंड थी जो, ठीक है, ग्रीन लैंड। और कनाडा, कनाडा को इधर समझेंगे क्या? कान, कनाडा को इधर समझेंगे अपने क्या? कान। तो देखिए हम इसको याद करें, एस्किमो को समझा था ऐसे कैसे, ग्रीनलैंड, ठीक है, यानी कि हरी ज़मीन पर कान, कान के बल गिर गए, ठीक, कान से क्या हो जाएगा? कनाडा। तो हमने किसी से पूछा, कोई गिर गया था तो हमने पूछा ऐसे कैसे तुम ग्रीनलैंड यानी कि हरी ज़मीन पर गिरने से क्या तुम्हारे कान में चोट लग गई या कान से बहरे हो गए। तो एस्किमो जो जनजाति है वो है ग्रीनलैंड और कनाडा की। इसके बाद है अगला रेड इंडियन, और रेड इंडियन जो जनजाति है वो है कनाडा देश की। तो देखिए रेड इंडियन में क्या दिख रहा है अपन को? रेड, रेड यानी कि लाल, ठीक है। और कनाडा को समझ इधर समझेंगे कान, तो किसी एक बच्चे का कान यानी कान कैसा था? रेड हो गया था, रेड। तो हमने कहा रेड कैसे हो गया तुम्हारा कान, तो रेड कैसे हो गया कान। तो रेड इंडियन जो जनजाति है वो है कनाडा देश की। इसके बाद है, इसके बाद क्या है? जुलू, और जुलू जो जनजाति है वो है नेटाल प्रांत की, ठीक। जुलू इधर समझेंगे जुलू यानी कि मिलू और जुलू, मिलू जुलू, ठीक, मिलू और जुलू, किससे मिलू जुलू? नेटाल में हमें क्या दिख रहा है? नेटा, और नेटा को इधर समझेंगे नेता, ठीक है, नेता। तो मिलू जुलू किससे मिलू जुलू? नेता से मिलू जुलू, नेता से क्या हो जाएगा? नेटाल प्रांत। तो जुलू जो जनजाति है वो है नेटाल प्रांत की, ठीक है। अब इसके बाद क्या है? इसके बाद है बद्दू, और बद्दू जो जनजाति है वो है अरब देश की। बद्दू, बद्दू को मैं हमें कहते हैं बद दुई, बद यानी कि बद को इधर समझेंगे बद, बद यानी कि किसी की हत्या करना, ठीक, बद। और इधर इधर अरब लोगों की, अरब से अरब लोगों की, तो बद किया था कितने लोगों का, अरब लोगों का, ठीक। तो बद्दू जो जनजाति है वो है अरब देश की। इसके बाद है लास्ट अगला इंकाथा, और इंकाथा जो जनजाति है वो है दक्षिणी अफ्रीका की। इंकाथा, काथा को इधर समझेंगे क्या, कथा, इंकाथा को कथा और कथा, ठीक। दक्षिणी को इधर समझना है दक्षिणा, तो जो लोग कथा सुनते हैं उनको क्या दक्षिणा देनी पड़ती है, ठीक। दक्षिणा से क्या है, दक्षिणी अफ्रीका। तो जो इंकाथा जो जनजाति है वो है दक्षिणी अफ्रीका देश की, ठीक है। तो देखिए इस वीडियो में हमने कम कवर किए हैं विश्व की प्रमुख जनजाति। इसको हमने ट्रिक के माध्यम से याद किया है। और आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करके हमें बताइए। अब मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में।